मैं यह जानना चाहूंगा, वैसे कई लोग जानना चाहेंगे कि नरिंदर मुदी जी को जब जुकाम लगता है तो वो क्या लेते हैं? अब हैं आप हैरान होंगे, मैं भाथी, फिर वही कहूंगा, मैं ऐसी कठीन जिनगी जी करक आया हूं। तो डॉक्तर क्या होता है, यह महंगी दवाईयां क्या होती है, सौफिस्ट्ट्र क्या होता है, अब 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 आएरुवेदिक भी बहुत इश्वास करते हैं? अब आप जब पहाड चड़ते हैं तो पैर तो दर करते हैं कितनी आधी हो लेकिन उंचाईों पर जाते हैं तो अब जो अख्यला इंसान है वो क्या करेगा कि मानिसवाली को तो कुछ नी कर देनी करा सकता है अब मैं क्या करता था कि मेरे गंदेब हमेशा एक जो असाम का गंशा होता ना है इसा मैं जैसे उसको ऐसे पहर पर बांद देता था पूरा और बीच में एक छोटी लखडी तोड़ करके पैड से लगा जयता था तो इसको मै करू करता था अच्छा तो प्रेसर आता था ऐसा पूरे बाड़ी को मैं अपना मसाज खुद ऐसा तरीका रखता था तो ऐसी चीजे में इवोल करता था अपने लिए मैं बहुत साल पहले कैलाश यातरा पर गया था पैदल टोटल यातरा करीब थावजन किलोमेटर का था थ कुछ और भी लोग थे बड़े धनी लोग भी वहां कभी कभी आता में आते थे अब बहुत बड़े-बड़े महंगे वह चमड़ी बचाने के सब लेकर क्या हुए थे मेरे पात केस्टर ओल था और वह भी रो सीधा वह गानी से निकाला हुए तो उसकी मैल भी बहुत मुझ नहीं दो सकते हुए कि उनकी चमड़ी जहल करके निकल बड़े करके लटक गई थी तो बड़े परिशान नहते थे मुझे कुछ नहीं होता था बड़ा महें तेज तर्ला रहता था तो मुझे पूसरे लगे आप क्या करते हो और अगर कुछ नहीं केस्टर ओल लगात करते हैं तो फास्टिंग करता है अच्छा फास्टिंग एकडम से सीवाय पानी कुछ नहीं करना प्रतीसरा इस सर्सों का तेल होता है उसको थोड़ा गरम करके थोड़ा गरम करते रात को दो तीन बुन डाल देता है जलन बहुत होती है लेकिन किये मेरे बहुत इन में क्लीर कर दोता है ऐसी जीने के आदब होता है